हेलो गाइज, तो finally MAKAUT even semester examination form start हो गया है। तो कैसे फिलअप करोगे चलो अब देख लेते हैं। उससे पहले जो भी प्रॉब्लम आ रहा है रिगार्डिंग पेमेंट एंड जब तुम लोग फॉर्म को फिलअप कर रहे हो तो शो कर रहा है not released by your college, verification अभी तक नहीं हुआ है, पेमेंट में ऑप्शन में प्रॉब्लम हो रहा है, तो सब कुछ इन डिटेल्स में बात करेंगे इस वीडियो में। ओवरऑल पेमेंट तक हम देखेंगे, पेमेंट तक कैसे आप लोग करोगे, ओके। और सर्वर प्रॉब्लम भी हो रहा है तो बहुत ही ध्यान से करना पेमेंट, ओके। तो चलो examform में फिर से आओगे तो examform में रेगुलर के लिए और बैकलॉग फॉर्म बैकलॉग के लिए। तो मेरा कोई बैकलॉग नहीं था तो मैं examform रेगुलर के लिए क्लिक करूंगा, ठीक है। तो एक बार इधर देखो, इसमें third sem and fourth sem show करेगा, यानी Even Sem. तो Even Sem में तुम क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद तुम्हारा प्रीव्यू ऑप्शन आ जाएगा। प्रीव्यू में क्लिक करोगे, फोन में करते हो तो फोन में करोगे। देखो इस पर लिखा रहेगा your form is not released by your college, यानी मेरा जो फॉर्म है College से रिलीज़ नहीं किया गया है क्योंकि मैंने पेमेंट नहीं किया था सेमेस्टर फीस। तो मैंने जस्ट अभी पेमेंट कर दिया सेमेस्टर फीस, तो कल तक मेरा ये फॉर्म रिलीज़ किया जाएगा College से। तो तुम्हारा भी अगर hostel fees and semester fees clear नहीं रहता है तो जाके पहले क्लियर करो विद इन एटीन्थ मई, क्योंकि एटीन मई का College इशू का लास्ट डेट है। देखो इसमें मेंशन किया गया है लास्ट डेट है एटीन्थ मई, और एटीन मई के अंदर तुमको सारा फीस क्लियर करना होगा, नहीं तो तुम्हारे College से फॉर्म इशू नहीं किया जाएगा। और अगर फॉर्म इशू नहीं करता तो तुम्हारा एक साल पूरा बर्बाद, ठीक है। सो बहुत ही ध्यान से करना। और अभी क्या होगा, अभी नेक्स्ट स्टेप, स्टेप क्या आएगा, तुम्हारा फॉर्म रिलीज भी किया, किया, किया जाएगा, ठीक है। जैसे कि अभी देखो ये व्हाट्सएप पे कुछ इमेजेस आया हुआ है, तो इसमें देखो your form is submitted by you but payment is not made, please pay and ask college to pay the complete form process, okay. So अभी ये तुम्हारा शो करेगा, इसमें देखो मैंने शो कर दिया। तो अभी क्या करोगे, इसको सबमिट कर दोगे। सबमिट करने के बाद इनकम्प्लीट शो करेगा कि तुमने अभी तक पेमेंट नहीं किया, but payment has been closed show करेगा। जब तुम इसमें लॉगिन होगे एंड ये वाला पेज ओपन करोगे तभी ये शो करेगा पेमेंट क्लोज हो गया है, बट ये पेमेंट क्लोज नहीं होता, पेमेंट अभी भी चल रहा है, ठीक है। तो सिंपल देखो पेमेंट ऑप्शन कब से स्टार्ट होगा, देखो इसमें लिखा है, हम लोग जाएंगे तो last date for online submission for the fees from submission and pay the and 19 को लास्ट डेट है, 19 के अंदर तुमको पेमेंट करना ही होगा। और अगर पेमेंट करना भूल जाते हो तो ट्वेंटी फर्स्ट के अंदर College से पेमेंट करवा दिया जाएगा। अभी प्रॉब्लम क्या आ रहा है पेमेंट में कि बहुत सारे स्टूडेंट्स का पेमेंट College से कर देता है तो उन लोगों को पता नहीं है। तो अगर पिछले साल भी तुम्हारा पेमेंट College से कर दिया था तो तुमको इधर तक ही करना है और कुछ नहीं करना है, जस्ट सबमिट कर दोगे और ऐसा तुमको शो करेगा नीचे, ठीक है। और कुछ नहीं करना है, College से ऑटोमेटिकली ट्वेंटी फर्स्ट मई से पहले तुम्हारा पेमेंट हो जाएगा। बट अगर तुम लोग हर साल तुम लोग ही पेमेंट करते हो, मैंने खुद से पेमेंट करना पड़ता था, पिछले साल भी तुमने ही खुद से पेमेंट किया था, सो उस केस में तुमको पेमेंट करना होगा। पेमेंट ऑप्शन आ जाएगा, माने एकदम तुम्हारा ये वेरिफिकेशन होने के बाद तुम्हारा पेमेंट एनेबल हो जाएगा। देखो इसे बताया गया फॉर्म सबमिटेड तो हो गया है एंड पे करना होगा, ठीक है। कंप्लीट द प्रोसेस फॉर्म, यानी फॉर्म को प्रोसेस करने के लिए, कंप्लीट प्रोसेस करने के लिए तुमको पेमेंट करना होगा। और पेमेंट कहाँ से करोगे, सिंपल इधर से नहीं, इधर अगर शो करता है कोई प्रॉब्लम नहीं है। शो करने के बाद तुम सीधे आ जाओगे मेक पेमेंट में, ठीक है। जैसे डैशबोर्ड में आ जाओ, मेक पेमेंट वाला ये वाला ऑप्शन में आ जाओगे, ओके। तो इधर तुमको शो करेगा, सॉरी इसमें मेरा ईमेल आईडी शो हो, हो गया है। तो इधर तुमको शो करेगा तुम्हारा फीस, ओके, और वही फीस तुमको इधर पेमेंट करना है। तो देखो पेमेंट करते टाइम तुम्हारा UPI ID, card, debit card, तुम्हारा internet banking and credit card से कर सकते हो। बट मैं तुमको रिकमेंड करूंगा debit card and UPI. UPI है तो बहुत ही अच्छा है, लैपटॉप से करो एंड फ़ोन फ़ोन रखो एंड फ़ोन से तुम करो। और अगर तुम्हारा फ़ोन में रैम बहुत ही कम है, यानी एक पेज स्टोर नहीं कर पाता है, एक पेज से अगर दूसरे पेज जाते हो तो ऑटोमेटिकली जो प्रीवियस पेज है वो रिफ्रेश हो जाता है। अगर ऐसा होता है तो बिल्कुल ही मत करो, फ़ोन से मत करो, ठीक है। कोई दूसरे के फ़ोन से तुम लोग पेमेंट फॉर्म फिलअप करो एंड खुद के दूसरे कोई फ़ोन से तुम लोग यूपीआई से पेमेंट करो, ओके। तभी तुम्हारा पेमेंट जो सक्सेसफुल हो जाएगा इंस्टेंट, ओके। तुमको शो करेगा हाँ पेमेंट सक्सेसफुल हो गया है, कंप्लीट शो करेगा। नहीं तो लैपटॉप से डेस्कटॉप से तुम लोग फॉर्म फिलअप करो और फ़ोन से पेमेंट कर दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। यूपीआई से करना, यूपीआई सबसे बेस्ट है, ओके। तो आई होप पूरा अभी समझ में आ गया है। और सर्वर प्रॉब्लम कैसे हो रहा है, सर्वर प्रॉब्लम बहुत ही, यानी सर्वर डाउन चल रहा है, इसलिए सर्वर सर्वर प्रॉब्लम प्रॉब्लम चल रहा है, बाकी सब ठीक ही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एंड तुम लोग अच्छे से पेमेंट करो एंड इसको सबमिट कर दो पहले, ठीक है। आई होप तुमको ये वीडियो अच्छा लगा है, अगर अच्छा लगा तो लाइक कर दो। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय, टेक केयर।